नमस्कार मुलानों, अनुदेब यूर स्टड़ी बड़ी मदे आपले स्वागता है, हमने लास्ट सेशन में काल, टेंसेस, ये सिखा है, और उसमें हमने वर्तमानकाल प्रेजन टेंस पड़ा है, तर आपन यहां सेशन मदे शिकुया, भूत काल, पास टेंस, सलातर सुरू जसा आपन लास्ट सेशन मदे शिकलो, कि काला चे तीन प्रकार पड़तात, वर्तमानकाल, भूत काल, आणि भविश्य का, सो हमने लास्ट सेशन में वर्तमानकाल प्रेजन टेंस पड़ा है, इकड़े आपन शिकुया, भूत काल, जेवा क्रिया पदाचा रूपा वरुन, क्रिया, पूर्वी घडून गेलेली अस्ते, असाबोध हो तो, तेवा त्याकाडाला भूतकाड असे मनता, इसका मतलब है, क्रिया पत्से हमें ये समझ में आता है, कि वो आक्शन पहले कभी हो चुकी है, ऐसे जब हमें समझता है, तो उसे भूतकाड पास्टेंस कहते हैं, फॉर एक्जामपल, राम शारेद गेला, कब कल गया होगा, सो राम स्कूल गया था, मी अभ्यास केला, तीने जेवन केली, भूतकाड चे चार उपप्रकारा है, जैसे वर्तमान में भी साधा, अपूर्ण, पूर्ण, रिती वर्तमान का अथ हैं, वैसे भूतकाड में भी य चार उप्शन, चार सब टॉपिक्स है, साधा भुतकार, अपूर्ण, कीवाचालू भुतकार, पूर्ण, भुतकार, रिती भुतकार, चलो हम एक-एक करके चारो उप्शन्स देख लेते हैं, साधा भुतकार, एकादी क्रिया ही अगोडर घडूम के लेली अस्ते, वो त्य इसका मतलब ये है कि एक एक्षन हो चुकी है और मैं अब उसके बारे में बात कर रही हूँ तो उसको साधा भुतकार बोलते हैं में अमबा खाला तो मैं अभी ये बोल रही हूँ कि मैंने आम खाया कभी पहले कभी आम खाया मैंने ये मैं अभी बोल रही हूँ सचिन क्रिकेट खेलडा भूत काड़ा है पर मैं अभी बता रही हूं तेजस्वी रस प्याली जूस पिया पहले कभी तो और मैं अब बता रही हूं तो खि real अवदर घडून गेले लिया है और आता आपन तेचा ब बोलता हो था एकादी क्रिया मागिल्काड़ा चालू होती कि वा घड़त होती मन्जेस त्यावेस ते kur अपूरनो होती चालू कभी अवस्तेथ होतीete वा त्याक्रिये चा अवस्तेला अपूर्न इसको अपूर्ण भुत्का और सालू भुत्का कहते हैं, for example, तेजस आमबा खात होता हूँ, so मैं बोल भी हूँ कि तेजस आमबा खात होता हूँ और तभी एक चिडिया आई और वो दुसरा आम लेके गई, तो उस वक्त वो खाने की क्रिया चल रही थी, तेजस भी गाने गात होती, so तेजस भी तब गाना गा रही थी, तब ही स्पीकर खराब हो गया, ऐसे कुछ होता है, तो वो गाना गाने का कार्या पूर्ण नहीं हुआ हाँ, वो चालू था, अपूर्ण था, सीमा स्कूटर सालवत होती, तितक्याथ एक बेल तीचा समोराला, पहले स्मीबा स्कूटर चला रही थी, तब ही एक बेल उसके सामने आ गया, तो स्कूटर चला रही थी, यह पूररा कम्प्लिक नहीं हुआ है, तो जबlei-भी हूत कार में, वो क्रिया चालू है, पुर्णा कंपले ली ली असते, अस्चेवा अंधाजेटो तेवा तेला, पुर्णा भुतका लसे मखता, सो complete हो गया है रवी ने गाने गाईले होते उसका गाना गाके complete हुआ था तेजस ने अभ्धास केला होता सो complete है वो पढ़ाई कर किया complete हो गया वो मुलानी पेपर लीला होता तो यह इस टाइप में जो हुआ पास्ट एंस में वो क्रिया complete हो गई है उसे बोलते हैं पूर्ण भुतकार रीती भुतकार भुतकारात एकादी क्रिया साथ तक्ताने घड़त आलेली असून ती क्रिया पूर्ण देखिल्ज आलेली अस्ते अशाकाला चालू पूर्ण भुतक कि वह रीती भुतकाल मनता है, जैसे रीती वर्तमान कहा था कि मी दरोरोज व्यायाम करतो, तो दरोरोज करतो है तो तो रीती वर्तमान काल हो गया, रूटीन है, वैसे ही ये रूटीन अगर भुतकाल में कोई फॉलो कर रहा है, तो उसे रीती भुतकाल कहते है, For example, मीना रोज व्यायाम करित होती कि वा मीना रोज व्यायाम करित असे जस्मीना रोज मंदिराज जात होती कि वा जस्मीना दररोज मंदिराज जात असे तो अभी नहीं जा रही है, पहले वो जा रही थी रोज पूजा नियमिशालेच जात होती कि वहाँ पूजा नियमिशालेच जात असे जो भवी भूतकार में रूटीन चल रहा था उसे रिती भूतकार कहते है हमने जनरल टिप्स on paper presentations and how to manage the time इसके बारे में वीडियोज बनाए हैं आप जरूर देखिएगा हमारे ये दोनों link description box में हैं description box में first वर्तमान काल का explanation का भी link description box में हैं आप मुझे comment में बता सकते हैं कि आपको ये session अच्छा लगा आपको और कौन सा topic difficult जाता है और कौन से study related issues आते हैं we will try our best to help you thank you so much see you soon you